दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को एक ऐसा ट्रिक बताएंगे। वह ट्रिक यह है कि यदि आप चाहते हो कि आप एक फोन से दूसरे फोन पर बातें कर रहे हो, जैसा कि मान लो कि आप अपने फोन से अपनी गर्लफ्रेंड के फोन पर बातें कर रहे हो और उसी समय आपके नंबर पे जब कोई तीसरा पर्सन कॉल करे तो फोन बिजी नहीं बताना चाहिए। ऐसा ट्रिक यदि आप अपने फोन में लगाना चाहते हैं तो आज हम आपको डायलर का यह ट्रिक बताने वाले हैं। मेरा ट्रिक यही है कि आप अपनी गर्लफ्रेंड से रात को बातें कर रहे हैं और उसी वक्त आपके घर के मम्मी पापा भाई बहन कोई भी आपके नंबर पे जब कॉल करेंगे तो आपका जो नंबर है not reachable बताएगा, स्विच ऑफ भी नहीं बताएगा और बिजी भी नहीं बताएगा और रात भर आप उस नंबर से बातें कर सकते हैं दिल खोल के। तो दोस्तों बहुत ही मजा आएगा अगर इस ट्रिक को आप जान जाओगे तो। तो ट्रिक कौन सी है, कैसे ट्रिक को अपने फोन में लगानी है, ये सारी जानकारी इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है तो वीडियो को पूरा कंप्लीट जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आइए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो आइए दोस्तों बताते हैं कि किस तरीके से आप अपने फोन में ये सारी सेटिंग को करोगे। देखिए दोस्तों फिलहाल मेरे पास सैमसंग का फोन है, आपके पास अगर दूसरी कंपनी का फोन है तो करना सेम यही प्रोसेस है, थोड़ी सी इधर उधर हो सकती है। फिलहाल मैं सैमसंग में बता रहा हूं। आपको अपने फोन की सेटिंग में जाना है। देखिए अपनी फोन की सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में आप जाओगे तो यहाँ पे सर्च का ऑप्शन दिखेगा, इस सर्च के ऑप्शन पे जाना है और आपको यहाँ पर सर्च करना है कॉल सेटिंग। सेटिंग लिख लीजिएगा, कॉल सेटिंग लिख के आपको यहाँ पे सर्च कर देना है। जैसे ही कॉल सेटिंग लिख के सर्च करेंगे तो आपको कॉल सेटिंग का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसके ऊपर में आपको टैप कर देना है। अब जैसे ही इसके ऊपर में टैप करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। आपके फोन में थोड़ा इधर उधर हो सकता है लेकिन आपके फोन में भी फंक्शन कुछ इस प्रकार की आएगी और सैमसंग का फोन है तो सेम जैसा मेरे में आ रहा है वैसा ही आएगा। ठीक है, थोड़ा सा थोड़ा सा आप निस्के स्क्रॉल कीजिएगा तो आपको यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर आपको सप्लीमेंट्री सर्विस का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है। आपके फोन में कॉल सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा या ये भी मिल सकता है। इस ऑप्शन पे आपको कर देना है क्लिक। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा ये सर्चिंग लेगा, थोड़ा सा समय लगा सकता है हल्का सा, तो, तो वेट कीजिएगा। तो गाइज आपके सामने सर्च होने के बाद में ऐसा ऑप्शन खुलेगा। ऑप्शन में call forwarding, call barring, call waiting, fix dialling number. आपके सामने ऐसा ऑप्शन खुलेगा। आपके फोन में दो सिम है तो वन सिम का भी इस तरीके से सेम लिखा होगा और सेकंड सिम का भी सेम ऐसा ही लिखा होगा। तो आपको यहाँ पे करना क्या है, ध्यान से वीडियो को देखिए। आपको यहाँ कॉल फॉरवर्डिंग का ऑप्शन है, इस पे क्लिक कर देना है।
अब जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ अलाउ का ऑप्शन खुलेगा, अलाउ पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे वॉइस और वीडियो कॉल। आपको वॉइस कॉल पर क्लिक कर देना है। थोड़ा सा यहाँ भी आपको सर्चिंग लेगा और फिर उसके बाद एक नया पेज ओपन होगा, तब तक वेट कर लीजिएगा। तो गाइज आपके सामने एक नया पेज ओपन होता है। यह एक दो तीन चार ऑप्शन है। पहला है ऑलवेज फॉरवर्ड, दूसरा है फॉरवर्ड when busy, तीसरा चौथा भी ऑप्शन है। तो आपको ये सेकंड वाला ऑप्शन है जो फॉरवर्ड when busy, इसके ऊपर में टैप करना है। ध्यान से वीडियो को देखिए। अब जब इसके ऊपर में आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे फॉरवर्ड टू का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा और यहाँ पर एक मोबाइल नंबर डालना है। अब आप कहोगे कि यहाँ पे किसका मोबाइल नंबर डालना है, तो ध्यान से यही समझने वाली बात है। अगर आप यहाँ पर किसी दूसरे का मोबाइल नंबर डाल देते हैं तो फोन उसके पास चल जाएगा। आपको यहाँ पे किसी दूसरे का मोबाइल नंबर नहीं डालना है। यहाँ पर आपको दस अंक का एक ऐसा मोबाइल नंबर डालना है जो मोबाइल नंबर बंद हो गया है, यानी किसी भी घर में आपका कोई ऐसा नंबर होगा जो बंद पड़ गया है, उस पर फोन लगाने के बाद में फोन लगता नहीं है, ऐसा कोई नंबर चाहे आप कहीं से भी उपाय कीजिए लेकिन उसी नंबर को डालिएगा। अगर कोई चालू नंबर डालिएगा तो वह नंबर पर कॉल फॉरवर्डिंग हो जाएगी। कब होगी? जब आप किसी से बातें करते रहेंगे और उसी समय अगर कोई फोन करेगा तो उस नंबर पे कॉल चली जाएगी। लेकिन आपको वो नंबर नहीं डालना है, यहां पर एक बंद नंबर डालना है, जो नंबर आपके घर में किसी का भी या आपके दोस्त का हो जो बंद पड़ा हुआ है, उसी नंबर को आपको यहां पर दस अंक का जो नंबर है डाल देना है। और डालने के बाद में यहां पे इनेबल पर क्लिक करना है, यह नंबर एक्टिवेट हो जाएगा। अब क्या होगा कि जब आप किसी से दूसरे से कॉल पे जब बातें करेंगे, यहां फॉरवर्ड में बिजी का ऑप्शन है, जिसे मान लीजिए आप अपने दोस्त से बातें कर रहे हैं और उसी वक्त अगर आपको कोई आपके नंबर पे कॉल करेगा तो आपका जो कॉल है इस नंबर पे फॉरवर्ड हो जाएगा, जो नंबर आपने यहां डाला है। यह नंबर बंद रहेगा तो फोन उसके पर जाएगा तो फोन तो लगेगा नहीं क्योंकि not reachable ही बताएगा। और जैसे ही आप फोन कट कर दोगे, यानी कि बातें करना बंद कर दोगे, और जब आपको आपका दोस्त या कोई भी आपको कॉल करेगा तो नंबर लग जाएगा, सिर्फ बिजी के वक्त कॉल फॉरवर्ड हो जाएगा। तो इस तरीके से आप यह ट्रिक को यूज कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आप लोगों को यही जानकारी दे रहा था। हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।